हेलो नमस्कार अदाप सस्रीकाल दोस्तों दोस्तों गल्फ नौकडी में आपका स्वागत है दोस्तों अभी तक आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दे एंड बेल आइकन को दबा दे ताकि आपको नोटिफिकेश मिलते रहा कल दोस्तों मैंने बात किया था आबुदावी के बारे में और कुवेत के बारे में जो की इंटरव्यू चलने वाला है उसका 21 को और 24 को आज जो मेरे पास डिटेल आई है वो इस चीज पर आई है कि एक आबुदावी में वेकेंसी जी आई है वह भी बहुत किस किस पोस्ट के लिए 25 को चलेगी तो पहले मैं बताता हूं कि 23 को चलने वाली है 23 सेप्टमब्ल को मैं आपको बता दे रहा हूं पहला जो है उसे पाइप फब्रीकेटर की आय जो है वह उसकी सैलरी जहें वह फीक्राइब यह उसकी सेलरी चाह बहुत ही अच्छी सेलरी इकल टूенटी रूपीज इंडियान होती है और तीसेरी जो फेकेंसी friendly है कि फैब्रीकेसन फोर्मेन का है हुँष की फथीछ फैब्रीकेसन फोर्मेन का है उसकी सेलरी जोionar 2513 curry है और उसके बाद जो है वो है जिसकी चलनेवाली ुसकी है जीili broken 009 उस्पैटेमबर को चलने वाली इसी 23 को आपको इंट्रेविव तर्फ करना है। आपको इंट्रेविव देना है तो आप नीचे मैंने मुबाईल नंबर दे रखा है। इमेल आइडरीक दे रखा है। आप उस पर कॉमेंट में आप मिनसे आडेस पूछ सकते हैं। मैं आपको सारे जान करी हूँ आपर दे दूंगा। तो दोस्तो 23 को जो इंटरेवु चलने वाली है वो pipe fabricator, extractor fabricator and fabrication foreman, piping foreman and extractor foreman की इंटरेवु चलने वाली है जो की आभूदावी की company है, NBTC, company का नाम NBTC company है, ओके, आप net पे भी search कर सकते हो, आभूदावी में NBTC company है या नहीं, यह कैसी company आप search कर सकते हो और दोस्तो मैं आपको यह 100% सही बताऊंगा कि जो भी अच्छी company होगी मैं उसी के बारे में आपको बताऊंगा, दूसरी company के बारे में नहीं बताऊंगा, क्यूंकि आप उस company में जाओगे, काम करोगे, आप जहां जाओगे, इंटरेवु दो उसको फायदा होगे, या फिर क वो मैं आपको बताऊंगा, किस किस चीज पर उसकी इंटरेवु उने ज्यादा तर उसमें वेल्डर लोग चाहिए, वेल्डर जो कि TIG and ARC वेल्डर है, उसकी चाहिए, तो चलिए बाब मैं भैकेंजी के तरफ जाता हूँ, तो पहली जो है TIG and ARC वेल्डर जो है, जो SS, या स्साथ की इद्व होगी, एंड तीसरी जो चाहिए वो शिक्स जी आर्क वेल्डर चाहिए, DSS की, स्क्सो जी आर्क वेल्डर चाहिए, जो कि उसकी इसकी सैल्डरी जो है, वो 2,200 तक की है, और उसकी बाद जो है, वो TIG and ARC वेल्डर चाहिए, DSS and कि इन इन कोनल का समझतेजों डि एस इस एन कोनल का चाहिए जिसकी शेल्ली जो है वह अच्छी खासी है 25-25 तक के यह जो वह बता रहा हूं और यह जो 23 तारीक इंटर्वी वने वाले या भी 25 तारीक दिए इसकी जो एक्स्रेक्ट फेब्रिकेटर टीग एंड फूल टीग वेल्ड़र टीग आर्क वेल्डर जो मैंने बताया है वह सब की सैलरी जो है वो overtime के recording है आप 8 घंटे की आपको उतना मिलेगी और आपको overtime जितना करो तो उसकी आपको अलग से मिलेगी तो दोस्तो 25 तारीक को जो वो interview वो TIG and Arc Welder का है SS का and Full TIG Welder का है SS का and 6G Arc Welder का है SS का and TIG and Arc Welder है DSS and Nikon okay उसकी salary अच्छी खाल से 2500 से 2800 से के बीच में और दोस्तो मैं आपको बता दू हर एक वीडियो में आपको उतारंग कि मैं जहां भी बताऊंगा आप वहा जाएंगे interview देने, आपको अब हुआपको कोई परिशानी नहीं होगी और आप वहाँ पे जाएंगे interview देने, आप अगर इंत्रेस्टेड हो अगर वहाँ पे जाओगे interview तो आपको 4 चीज़े ज tämä, पहरा पहला जो है आप वहाँ पे passport ले जाओगे ओरिजिनाल ओके दोस्तों तभी आपको इंटर्व्यू में बैठने दिया जाएगा ओके आप अगर इंट्रेस्टेड हो तो मेरे नीचे दिये गए बेल आइकन को आप दबा दे ताकि मैं आपको जल्दी से जल्दी जो भी जो जानकारी होगा मैं आपको डेली डेली अपडे इमेल आइडियो और वाटसप नंबर दे दूँगा जिससे कि आप उस पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं और नीचे दिये गए डिस्क्रेप्शन को पूरा पर है मैं नीचे भी डिस्क्रेप्शन है पूरी आपको ब्रांचेज और उसके बात सेल्री भी आपको वहाँ पर डिटक अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तभी मैं आपको जानका जाल जानकाई दे पाऊंगा आपको आश नोटिफिकेशन आएगी ताकि आप मेरे वीडियो को डेली डेली अपडेट देख पाएंगे ओके दोस्तों ठेंक यू